प्रदेश में कोरोना संकर्मन की रफ्तार थमने और नए संकर्मित मरीजों की संख्या में आई गिरावट को देखते हुई प्रदेश सरकार पावंदियां हटाने लगी है ऐसे में मंगलवार एक फरवरी से फिर से स्कूल खोल गए हैं लेकिन स्कूलों में 50% छात्रों की ही उपस्तिती की अनुमती प्रदान की गई है 18 दिनों बाद स्कूलों में कक्षाय प्रारंब हुई इस्कूलों में कोविड गाइडलाइन का पालन किया गया स्कूल पहुँचे छात्र छात्राओं में भी उत्साह नजर आया छात्रों ने सरकार के इस फैसले की सरहना भी की कोरोना संक्रमन की तीसरी लहर में नए संक्रमितों के रफतार थमने के बाद राज्य सरकार पावंदियां हटाने लगी है पूरे प्रदेश में एक फरवरी याने आज से 50 प्रतिशत चमता के साथ स्कूल खोल दिये गए हैं 18 दिनों बाद स्कूलों में फिर से अध्याइन और अध्यापन कारे शुरू हो गया है लेकिन चात्रों और शिक्षकों को मास्क लगाने सामाजिक दूरी का पालन करने और कोरोना की सभी गाइडलाइन फॉलू करने का निर्देश दिये गए हैं इस्कूल खुलने के बाद इस्कूलों में फिर से चात्रों की चहल पहल नजर आई चात्र कोवीड नेवों का पालन करते हुए उत्साह के साथ स्कूल पहुँचे और सरकार के इस फैसले की सराना की सरकार के निर्देशों के बाद इस्कूलों में भी अध्यापन कारे शुरू कर दिया गया है ओनलाइन कख्षाएं भी संचालित की जा रही है शिक्चकों ने सरकार के इस फैसले को चात्रों के हित में बताया है शाषन के निर्देशें के 50% चमता के साथ क्लासिस खुलेंगी प्रिकाशन सवाई कोवीड प्रोटोकाल का पालन हो रहा है बच्चे मास्क लगाए है और सैनिटाइजर रखा है रूम को सैनिटाइजन किया गया है और कम क्लासिस खुरसी टेबल भी साफ करवा दी गई है और सोशल डिसेंसिंग का पालन हो रहा है और यह अच्छा है यह बच्चों के हित में निर्देशें के निर्देशन के निर्देशें बहुत बढ़िया है इसकूल खुलने के बाद इसकूलों में 50 फीस दी शातरों को ही कक्षाओं में प्रिवेश की अनुमती प्रदान की गई इसकूलों द्वारा शातरों के लिए सैनिटाइजर और बैठक वैवस्था का इंतजाम सुनिश्चित किया गया है